जो अप्रान्या संभिधान आ रहा था तो डाक साब को कई बातों की चिंता थी लग साब ने कहा लोकतंत्र ला रहे हैं अच्छी बात है लेकिन क्या पहले लोकतंत्र नहीं था पहली लोकतंत्र था हमने आजादी किल्लाई में बहुत सारे नए नए प्रियों किये हैं हमने धरने दिये हैं हमने पुर्दर्शन किये हैं हमने सरकारी कानून की अवज्या की है हमने नौन कोपरिशन मूमन चलाए हैं अब ध्यान में रखो अब संभिधान अपना है अब सरकार अपनी है आपके पास अपरी बात कहने के लिए विवस्ता है आप भिधान सबा में जाओ आप लोक सबा में जाओ आपको जुड़ी सिरी है आपको प्रेश है अब पुराने जो आदक पढ़ गई है उसको जल्दी से छोड़ दो धर्ना प्रदर्शन कानून ना मानना यह छोड़ दो लोक तंत्र के नाम पर इन अधकारों का प्रयोग अब नहीं करना और करोगे तो अमारा लोक सब्सक्राइ में पड़ जाएगा ध्यान में रखना अगा आपको तो अग्षा अजिए है और रोक साब लिंघ थे हैं If we wish to maintain democracy not merely in form but also in fact what must we do? The first thing in my judgment we must do is to hold fast to constitutional methods of achieving our social and economic objectives. it means we must abandon the bloody methods of revolution it means that we must abandon the method of civil disobedience non-corporation and satyagraha उन्हाब इसके आवश्रिक्ता नहीं है राक्षाब जानते थे कि शाट सतर अबर्शों में आदवत लगी है एक दम जाएगी भी नहीं और इसे फिर से लोग शुड़क पर आकर के बैठेंगे धरने लगाएंगे ट्रेन रोकेंगे वो ठीक नहीं होगा और अपने लोकतांत्रिक विवस्थाओं को नश्ट कर देंगे लोगता फिर समझाते when there was no way left for constitutional methods for achieving economic and social objectives there was a great deal of justification for unconstitutional methods but where constitutional methods are open there can be no justification for these unconstitutional methods these methods are nothing but the grammar of anarchy and the sooner they are abundant the better for us झाल